प्रणाम दोस्तों, मेरा नाम ब्रजेश कुमार है और करंट अफेयर की अगली सीरीज़ के साथ शुरुआत करते हैं। ये मेरा फेसबुक आईडी है जहाँ से आप बहुत सारे, मैं हमेशा फेसबुक पे करंट अफेयर पोस्ट करता रहता हूँ, तो वहाँ से आप यदि हेडिंग भी देख लेंगे तब भी आपके लिए बहुत मदद करेगा ये। और नीचे ये OINS का फेसबुक आईडी है, यहाँ से भी आप बहुत सारे करंट अफेयर देख सकते हैं, यहाँ पे मैं पोस्ट करते रहते हैं हम लोग। तो चलिए शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। करंट अफेयर का पहला क्वेश्चन, इंडियन बर्डिंग फेयर का 21वां आयोजन कहाँ हुआ था? तो इंडियन बर्डिंग फेयर जो है प्रवासी पक्षियों यहाँ पे आते हैं तो इनके द्वारा जो मेला लगता है, एक फेयर लगता है पक्षियों का, तो वो लगा था मानसागर झील राजस्थान में। ऑप्शन ए मानसागर झील राजस्थान में। और दोस्तों यहाँ पे झील हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो sometimes lot of the questions from lakes arised. और ये झील मुख्य, ऐसे तो बहुत सारी झीलें हैं भारत में, लेकिन मुख्य झीलें हम लोग जो है कि याद करना चाहिए। मुख्य झीलें हमको याद याद होनी चाहिए। जैसे बी चिल्का लेक उड़ीसा सही है, बिल्कुल सही है, चिल्का लेक उड़ीसा में है। पुलिकट झील आंध्र प्रदेश में है, सांभर झील राजस्थान में है, लेकिन इसका इंडियन बर्डिंग फेयर का इक्कीसवां आयोजन मानसागर झील राजस्थान में हुआ था। तो इसका ऑप्शन ए सही है। और इसको जो है कि tourism and wild life society of India ने ऑर्गेनाइज़ किया था। ये मैंने कुछ झीलों के लिस्ट यहाँ पर दे दी है, इसमें से आप याद कर लीजिएगा सारा, आप वीडियो पॉज करके इसको नोट कर लीजिएगा। और इसमें से मुख्य मैं बता देता हूँ कि जो आप लोगों को मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, जिसको आप को मतलब एकदम याद ही रखना है, जैसे वुलर झील हो गया जम्मू एंड कश्मीर का, डल झील जम्मू कश्मीर का, सांभर राजस्थान का, और लोकटाक झील मणिपुर का। लोकटाक झील इम्पॉर्टेंट है, ये भारत का एकमात्र तैरती हुई झील है और इसी के किनारे केबुल लामजाओ नेशनल पार्क भी है, जो भारत का एकमात्र राष्ट्रीय तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान है। तो ये इम्पोर्टेंट है लोकटाक झील मणिपुर का। और चिल्का झील तो वैसे भी इम्पोर्टेंट है, भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील। कोलेरू झील आंध्र प्रदेश की, पुलिकट झील, पुलिकट झील देखिए क्वेश्चन में आ चुका है, पुलिकट झील आंध्र प्रदेश का, बेम्बीनाथ झील ये भी आंध्र केरल है। लोनार झील, लोनार झील महाराष्ट्र की मोस्ट इम्पॉर्टेंट झील है, क्योंकि ये एक प्रकार की क्रेटर झील है। क्रेटर झील वे झील होती हैं जो जैसे जल ज्वालामुखी फटने के बाद, ज्वालामुखी फटने के बाद उससे उत्पन्न होती हैं। उसके जो मुख पे ज्वालामुखी जब फट जाता है तो जब ज्वालामुखी शांत हो जाता है तो उसके मुख पे जो जगह बचती है, उस मुख में, उसके मुख के पास, ज्वालामुखी के एकदम मुख के पास जहाँ से लावा का उद्गार होता है, वहाँ पे ठंडा होने के बाद गड्ढा नुमा बन जाता है। तो उसके बाद बारिश का पानी या जैसे भी वहाँ पे पानी इकट्ठा होकर धीरे धीरे झील बन जाता है।
नेक्स्ट है आ, ये सब झील इंपॉर्टेंट हैं, जैसे इसमें कुछ झील और आप देख सकते हो इम्पोर्टेंट इंपॉर्टेंट झील, जैसे ये पंचभद्र झील राजस्थान की है, है ना, ये सब इंपॉर्टेंट झीलें हैं। पुष्कर झील राजस्थान की, तो इसको आप जरा देख लेना। Okay, let's come to the next question. C box portal से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा महिला उत्थान के लिए जारी किया गया है। नहीं, ये स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा नहीं जारी किया गया है, ये पोर्टल महिला एवं बाल विकास मंत्रालय द्वारा जारी किया गया है। अच्छा, नेक्स्ट चलते हैं। कार्यस्थल पर महिलाओं के सेक्सुअल उत्पीड़न के सॉरी से सुरक्षा प्रदान करने के लिए यह पोर्टल जारी किया गया है। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। एक्चुअली इंडिया में पहले ये फॉरेन में बहुत ज़्यादा देखा जाता था, लेकिन फॉरेन में जैसे यूएसए हो गया, सिंगापुर हो गया और इंग्लैंड हो गया, तो यहाँ पे कानून बहुत अच्छे तगड़े बन गए हैं। तो इससे क्या है कि महिलाओं का, जैसे महिलाएँ जहाँ पे कार्य करती हैं तो वहाँ पर सेक्सुअल हरासमेंट बहुत ज़्यादा देखा गया था इंडिया में। हालांकि इंडिया में बहुत ज़्यादा केसेस भी इस पर जो है कि दर्ज हैं। तो सेक्सुअल हरासमेंट से महिलाओं की सुरक्षा के लिए यह पोर्टल लॉन्च किया गया है महिला एवं बाल विकास मंत्रालय द्वारा। तो ऑप्शन बी यानी कि केवल दो इसका सही होगा, ऑप्शन बी, हाँ यह है ऑप्शन बी इसका सही है। यह पोर्टल महिला एवं बाल विकास मंत्रालय द्वारा जारी किया गया है। Okay, let's go to the next question. Budapest convention निम्न में से किससे संबंधित है? बुदापेस्ट हंगरी में है। बुदापेस्ट कन्वेंशन, बुदापेस्ट कन्वेंशन 2001 में साइन हुआ था और ये प्रभावी हुआ था 2004 में। Okay, let's go to the option. पर्यावरण संरक्षण, ओजोन रिक्तीकरण, साइबर अपराध, इनमें से कोई नहीं। बुदापेस्ट कन्वेंशन 2001 में साइन हुआ था, 2004 में लागू हुआ था। ये साइबर अपराध यानी साइबर क्राइम से है, आ, साइबर क्राइम से। इंटरनेट एंड दो टू थाउजेंड सॉरी एंड उन्नीस सौ अट्ठानवे यानी नाइनटीन नाइन्टी एट में गूगल के आने के बाद इंटरनेट की पूरी एकदम इंटरनेट की कहानी बदल गई थी, एकदम क्रांति आ गई थी इंटरनेट में। तो इससे थोड़े बहुत क्राइम भी बढ़ गए थे। इसी रीजन से बुदापेस्ट में यह कन्वेंशन साइन हुआ था। तो बुदापेस्ट कन्वेंशन 2001 में साइन हुआ था और 2004 में लागू हुआ था। इंटरनेट और कंप्यूटर क्राइम से संबंधित यह इस तरह की पहली ट्रीटी है। तो ऑप्शन सी इसका सही है। Okay, let's come to the next question. प्रधानमंत्री की सिंचाई योजना में निम्न में से कौन कौन से मंत्रालय इसमें शामिल हैं? तो जल संसाधन मंत्रालय, ग्रामीण विकास मंत्रालय, कृषि मंत्रालय, तो इसमें तीनों शामिल हैं। जल संसाधन मंत्रालय भी शामिल है, ग्रामीण विकास मंत्रालय भी शामिल है और कृषि मंत्रालय भी शामिल है। तो इसका ऑप्शन डी हो जाएगा। इसमें ऑप्शन डी, इसमें कुछ ज़्यादा सोचना नहीं था। हालांकि थोड़ा सा एक बार इसको देख लीजिएगा क्योंकि जब भी इस प्रकार की कोई चीज़ें लॉन्च होती हैं तो इसमें मंत्रालय के बारे में ज़रूर पूछता है। तो प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई संबंधित रहते तो हम लोग अक्सर जल संसाधन मंत्रालय या कृषि मंत्रालय को ही बारे में सोचते हैं। Anyhow come to the next question. वैश्विक भूखमरी सूचकांक यानी ग्लोबल हंगर इंडेक्स से संबंधित निम्न कथनों पर विचार कीजिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट है वर्तमान में हमारे लिए, क्योंकि अभी हाल ही में जी जी एच आई का डेटा लॉन्च हुआ है, टू थाउजेंड सेवनटीन का रिपोर्ट लॉन्च हुई है। तो इसमें जो है देखते हैं क्या है। यह index food and agriculture organisation द्वारा प्रकाशित की जाती है। नहीं, यह फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन यानी कि एफ ए ओ द्वारा प्रकाशित नहीं की जाती है, बल्कि यह प्रकाशित की जाती है international food policy research institute द्वारा, international food policy research institute द्वारा। तो ये ऑप्शन एक गलत हो गया। भारत जिबूती और रवांडा के साथ संयुक्त रूप से सौवें स्थान पर है। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। 119 देश इसमें शामिल किए थे जिसमें भारत को सौवां स्थान मिला है। It is very what to say ये थोड़ा सा नर्वस करता है हम लोगों को। हम लोगों का स्थान अभी भी बड़ा हुई नीचे है, सौवें स्थान पर हम लोग हैं। एनी how हार नहीं मानना है, हम लोग बढ़ेंगे आगे। तो भारत जिबूती और रवांडा के के साथ संयुक्त रूप से सौवें स्थान पर बिल्कुल सही है। तो इसका ऑप्शन टू केवल दो, ऑप्शन टू केवल दो इसका सही होगा। इफ्प्री जो है international food policy research institute, ये है यूएसए में, वॉशिंगटन डीसी में है, वॉशिंगटन डीसी में इसका है हेडक्वार्टर। ओके, नेक्स्ट देखते हैं। ग्लोबल हंगर इंडेक्स यानी G H I global hunger index की बहुआयामी प्रकृति के मापन के लिए सूचकांकों को शामिल किया जाता है। बिल्कुल, ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें जो डायमेंशन जो दिए जाते हैं
It's eleven o'clock.
इसके मापन के लिए कि हंगर इंडेक्स कैसे मापा जाता है, तो इसमें ये चार डायमेंशन है: अल्प पोषण, बाल दुबलापन, बाल ठिगनापन यानी कि स्टंटिंग, और बाल मृत्यु दर यानी कि चाइल्ड मोर्टेलिटी। ये चारों के चारों इंपॉर्टेंट हैं, चारों के चारों सही हैं। तो इसका उपरोक्त सभी ऑप्शन डी, इस ऑप्शन डी इसका आंसर होगा। नेक्स्ट है, भारतीय वन संशोधन विधेयक 2017 से संबंधित निम्न कथनों पर विचार कीजिए। इसके अंतर्गत वन क्षेत्र तथा गैर वन क्षेत्र में उगाए जाने वाले बांस को बांस को वृक्ष की परिभाषा से बाहर किया गया है। आ, नहीं, ऐसा नहीं है। एक्चुअली बांस को वृक्ष की परिभाषा से बाहर नहीं किया गया है, बल्कि आ, इसमें जो है कि उगाई जा वन क्षेत्र में उगाई जाने वाली वास्को वृक्ष की परिभाषा से इसको अलग किया गया है, न कि बांस के वन के क्षेत्र से। एनी how, तो पहला स्टेटमेंट गलत हो गया। इस विधेयक का उद्देश्य किसानों की आय दुगुनी करने तथा देश में हरित आच्छादन में बढ़ोतरी करने से है। हाँ, बिल्कुल सही है। तो इसका भी ऑप्शन दो यानी कि के बी ऑप्शन दो केवल सही है। आ, ये वन क्षेत्र में नहीं केवल गैर वन क्षेत्र में उगाई जाने वाली वास्को वृक्ष की परिभाषा से बाहर किया गया है। इस अधिनियम द्वारा, इस अधिनियम के द्वारा भारतीय वन अधिनियम उन्नीस सौ सत्ताईस में संशोधन किया गया है। Okay, let's come to the next one. ये सूच कॉलम वन कॉलम टू है, इसमें स्थान है और संबंधित पर्व हैं। कर्नाटक तांगारेश और तमिलनाडु जलीकट्टू, राजस्थान काम्बला। तो ये देखिए, ये अभी न्यूज़ में है क्योंकि हाल ही में जलीकट्टू पर बैन लगा था और वहाँ के लोगों ने फिर से जो है थोड़ा स्ट्राइक करके वापस जो है कि सरकार पे प्रेशर डाल के उसको फिर से लागू करवाया था। तो इसी प्रकार से कर्नाटक और तमिल राजस्थान में भी कुछ बैन था। कर्नाटक में काम्बला था और राजस्थान में तांगा रेस है। तो यहाँ पे भी ये लागू होने का मतलब बात चल रही थी या इसके बारे में बात हो रही थी। तो ये न्यूज़ है, न्यूज़ में बहुत ज़्यादा है ये। तो है कि निम्न में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तमिलनाडु जलीकट्टू बिल्कुल सही है, एक और तीन यानी कि कर्नाटक का काम्बला होगा और राजस्थान का तांगा रेस होगा, ये दोनों जो है कि गलत है। तो इसमें हो जाएगा आप बी, यानी कि आपका ऑप्शन बी केवल एक और तीन, काम्बला कर्नाटक से तथा तांगा रेस राजस्थान से संबंधित है। Next come to the next question. सूची एक और सूची दो यहाँ पर भी है, इधर है स्थान और इधर है जीआई टैग। जीआई टैग का मतलब ज्योग्राफिकल इंडिकेशन। जैसे कभी होता है ना, हम लोग बात करते हैं कि मथुरा का पेड़ा बहुत फेमस है, तो इसी प्रकार से कोई ऐसी, कोई ऐसा उत्पाद हो, कोई ऐसी फसल हो, कोई ऐसी हस्तकला हो, जो कोई ऐसी हैंडीक्राफ्ट हो, कोई ऐसा स्ट्रक्चर हो जो उस विशेष स्थान पर ही पाया जाता है या उस विशेष स्थान की खासियत है, तो उसको हम लोग जीआई टैग में रजिस्टर होता है ये। और जीआई टैग I think act 1999 या 2003 के तहत ऐसा होता है। तो देखते हैं बंगाल रसगुल्ले, हाल ही में ये सब चीज़ें हुई हैं, बिल्कुल सही है। बंगाल का रसगुल्ला जो है जीआई टैग में इसको शामिल किया गया है। दार्जिलिंग का चाय तो बहुत पहले से है। और आंध्र प्रदेश बागानी, बागान पाली आम बिल्कुल सही, ये पहले, ये भी हाल ही में 2017 में हुआ है। आंध्र प्रदेश का बागान पाली और तमिलनाडु का एक स्टोन स्ट्रक्चर है, वो भी इसको शामिल किया गया है हाल ही में, तो ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए। बिहार का मधुबनी पेंटिंग बिल्कुल ये तो पुराना है, बिहार का मधुबनी पेंटिंग जीआई टैग है, तो इसमें चारों सही हैं। ऑप्शन जो है कि डी एक दो तीन और चार, इसमें चारों सही हैं। अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। समताप मंडल में ओजोन के स्तर को प्राकृतिक रूप से विनियमित किया जाता है।
तो नाइट्रस ऑक्साइड द्वारा, नाइट्रोजन ऑक्साइड द्वारा, सीएफसी द्वारा, जल द्वारा। देखिए दोस्तों, विनियमित का मतलब होता है रेगुलेट करना। समताप मंडल हमारा पृथ्वी के भूतल से यदि हम वायुमंडल में ऊपर की ओर चले तो दूसरा मंडल है, सबसे नीचे है क्षोभ मंडल, फिर है समताप मंडल, फिर है मध्य मंडल और उसके बाद है उष्मा मंडल। उष्मा मंडल में ही आता है आयन मंडल और उष्मा मंडल के बाद है बहिर्मंडल। तो समताप मंडल में करीब 15 से 35 किलोमीटर की ऊंचाई पर के बीच में ओजोन है, ओजोन गैस पाई जाती है। ओजोन गैस तो इसे हम लोग ओजोन मंडल के रूप में भी जानते हैं। तो समताप मंडल में ओजोन के स्तर पे जो रेगुलेशन का काम करता है, रेगुलेशन का काम करता है, तो नाइट्रस ऑक्साइड, सीएफसी और जलवाष्प तो इसको रेगुलेट नहीं करते हैं, बल्कि उसके क्षरण के प्रमुख उत्तरदायी हैं। ये बहुत ज़्यादा क्षरण करते हैं। और जो रेगुलेट का काम करता है, विनियमित करता है, वो नाइट्रोजन डाइऑक्साइड करता है। इसका होगा ऑप्शन बी, समताप मंडल ओजोन के स्तर को प्राकृतिक रूप से नाइट्रोजन डाइऑक्साइड विनियमित किया जाता है को, और जबकि नाइट्रस ऑक्साइड, सीएफसी और जलवाष्प ओजोन परत के क्षरण के लिए प्रमुख रूप से उत्तरदायी हैं। तो ये रहे आज के 10 questions. Thank you, thank you दोस्तों, थैंक यू सो मच. और फिर से वही कहूँगा, प्लीज़ सब्सक्राइब, शेयर और लाइक करें। और जो भी कमी आपको लगता है कि इसमें संशोधित की जाए, आपको लगता है कि नहीं इस, इसमें और बेहतर किया जा सकता है, तो please suggest me in comment section please. Thank you so much, thanks, thanks a lot.